Assalamualaikum Dosto, आज की वीडियो में हम कुवैत की कुछ बड़ी अपडेट आप तमाम दोस्तों के साथ शेयर करने वाले हैं जो कुवैत में रहने वाले अजनबियों के लिए काफ़ी बड़ी होने वाली है। तो अगर आप कुवैत में रहते हैं और कुवैत के हालात वाक़यात से बाखबर रहना चाहते हैं तो इस वीडियो को आप शुरू से लेकर आखिर तक जरूर देखें। दोस्तों वीडियो पसंद आए लाइक और शेयर जरूर करें। चलिए दोस्तों बढ़ते हैं अपडेट की तरफ। दोस्तों पहली खबर यह है कि कुवैत संसदीय विधायकी मामलों की कमेटी सोमवार को न्याय मंत्रालय की राय सुनने के बाद किराए से संबंधित मसौदा कानून पर चर्चा करेगी। विधायक के मुताबिक इन्वेस्टमेंट या कमर्शियल बिल्डिंगों के किराएदारों को प्रकृति अपवादों, युद्धों या महामारी की मियाद के रूप में परिभाषित आपातकालीन स्थिति के पहले छः महीने के दौरान किराए का भुगतान करने से छूट दी जाएगी। आपातकाल के दूसरे छः महीने के दौरान किराया मूल्य साठ प्रतिशत तक कम हो जाएगा। सभी मामलों में मकान मालिकों को आपातकाल की मियाद के दौरान किराएदारों को खाली नहीं कराना चाहिए। यदि किराएदारों ने पहले यानी कोरोना वायरस से पहले किराए का भुगतान किया हो तो। आगे बताया गया गया है कि मसौदा कानून निजी इमारतों और सरकार द्वारा व्यक्तियों और कंपनियों को किराए पर लेने के लिए लागू है। अगली अपडेट यह है कि कुवैत में कोविड नाइन्टीन संकट से निपटने के कोशिशों के तहत स्वास्थ्य मंत्रालय घातक वायरस को रोकने के लिए कई मुहावरों पर काम कर रही है। कुवैत की मेडिकल टीमें रेसिडेंशियल एरिया और अलग अलग जहां पर वर्कर लोग काम करते हैं उन जगहों का सर्वे कर रही है और कोरोना वायरस की रोकथाम के लिए ये सर्वे किया जा रहा है। आपको बता दें कि कुवैत सरकार जल्द से जल्द कुवैत के अंदर कोरोना वायरस जो है वो ख़त्म करने की भरपूर कोशिश कर रही है, इसीलिए अभी फील्ड सर्वे भी लगातार किया जा रहा है। दोस्तों अगली खबर यह है कि कुवैत सिविल एविएशन के जनरल डायरेक्टर ने ऐलान किया है कि अफगानिस्तान को भी प्रतिबंधित देशों की लिस्ट में जोड़ दिया गया है। जैसा कि आप लोगों को पता ही है कि इकतीस देशों पर पाबंदी लगाई गई है कुवैत सरकार की तरफ से कि इकतीस देशों के जो लोग हैं वो कुवैत में एंट्री नहीं कर सकते हैं डायरेक्ट। अगर वो लोग एंट्री करना चाहते हैं तो उनको दुबई, कतर या बाकी ऐसे और भी मुल्क हैं जिनको कुवैत ने डायरेक्ट फ़्लाइटें चलाने की परमिशन दे रखी है, तो उन मुल्कों में चौदह दिन तक रहें, उसके बाद वो कुवैत में एंट्री कर सकते हैं। जबकि अफ़गानिस्तान को डायरेक्ट एंट्री करने की परमिशन दी गई थी जब कुवैत में फ़्लाइटें ओपन की गई थी। लेकिन अभी एक बड़ी अपडेट आ चुकी है कि अब अफ़गानिस्तान के जो लोग हैं वो भी डायरेक्ट कुवैत में एंट्री नहीं कर सकते हैं, उन पर भी बैन लगा दिया गया है।
आपको बता दें, कल ही इस हवाले से मैंने आप दोस्तों को बताया था कि कोई सरकार मुमकिन है कि जो अफ़गानिस्तान के लोग हैं उन पर भी बैन लगा दे, क्योंकि कुवैत इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर कई अफ़गानी शहरियों में कोरोना वायरस के केस जो हैं वो पाए गए थे, जिसकी वजह से कुवैत सरकार ने मजबूरन इस मुल्क पर यानी अफ़गानिस्तान पर भी बैन लगा दिया है कि अफ़गानिस्तान के लोग भी अब कुवैत में डायरेक्ट एंट्री नहीं कर सकते हैं। अगर उनको भी एंट्री करना है तो वो भी किसी भी ऐसे मुल्क जैसे दुबई, कतर या और भी ऐसे मुल्क जिनको कुवैत ने परमिशन दे रखी है, तो उन मुल्कों में जाकर चौदह दिन बिताने के बाद पीसीआर रिपोर्ट लेकर फिर वो कुवैत के अंदर एंट्री कर सकते हैं। बाकी ऐसे वो एंट्री अब नहीं कर सकते हैं। अगली अपडेट ये है कि कुवैत में जो पीसीआर रिपोर्ट पहले बहत्तर घंटे की बोली गई थी कि बहत्तर घंटे पहले की पीसीआर रिपोर्ट लेकर कुवैत में एंट्री करनी होगी, लेकिन अब पीसीआर रिपोर्ट को बहत्तर के बजाय छियानबे घंटे तक की कर दी गई है, यानी छियानबे घंटे की आप पीसीआर रिपोर्ट लेकर कुवैत में एंटर कर सकते हो। लेकिन याद रहे कि अगर छियानबे घंटे की ऊपर की पीसीआर रिपोर्ट होगी तो आपको कुवैत में एंट्री नहीं मिलेगी, आपको वापस रिटर्न कर दिया जाएगा। तो इसीलिए अगर आप किसी भी तरीके से कुवैत में एंट्री करना चाहते हो, यानी कि मसलन दुबई के ज़रिए या कतर के ज़रिए या फिर और किसी मुल्क के ज़रिए आप चौदह दिन बिताने के बाद कुवैत में एंट्री करना चाहते हो, तो आप इस चीज़ का ख्याल ज़रूर रखें कि पीसीआर रिपोर्ट जो है वो बहत्तर घंटे के अंदर की होनी चाहिए। अगर बहत्तर घंटे की ना हो तो आप छियानबे घंटे के अंदर की ही पीसीआर रिपोर्ट लेकर कुवैत में एंटर कर सकते हैं। छियानबे घंटे की ऊपर की रिपोर्ट होगी तो फिर आपको कुवैत में एंट्री नहीं मिलेगी, बल्कि आपको कुवैत से वापस रिटर्न कर दिया जाएगा, यानी वापस आपको आपके मुल्क भेज दिया जाएगा। तो इसीलिए आप तमाम लोग इस चीज़ का ख्याल ज़रूर रखें कि जब भी आप कुवैत में एंट्री करें तो आप पीसीआर रिपोर्ट का ज़्यादा ख्याल रखें। दोस्तों अब बात कर लेते हैं, जैसा कि आप लोगों के बहुत सारे सवाल मिल रहे हैं कि भाई इंडिया से डायरेक्ट फ़्लाइट जो है वो कुवैत के लिए कब तक स्टार्ट हो सकती है, इस हवाले से कोई अपडेट हो तो बताओ, क्योंकि बहुत सारे लोग परेशान हैं। मैं खुद समझ सकता हूं कि बहुत सारे लोग जो हैं वो परेशान हैं कुवैत वापस जाने के लिए। किसी की सिविल आईडी ख़त्म होने वाली, किसी का वीज़ा ख़त्म होने वाला है, का बहुत लोगों का वीज़ा सिविल आईडी जो है वो ख़त्म भी हो चुकी है। तो ऐसे में काफ़ी सारे लोग जो हैं वो परेशान हैं कुवैत में एंट्री करने के लिए। हम आप तमाम दोस्तों की परेशानी को समझते हैं, लेकिन अभी जो मौजूदा हालात हैं इंडिया का, जैसा कि आप लोग खुद भी देख रहे होंगे कि कोरोना वायरस के केस जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा इंडिया के अंदर अभी आ रहे हैं। तो ऐसे में कोई सरकार जो है वो इंडिया के लिए फ़्लाइटें कब तक स्टार्ट करेगी, अभी मैं इस हवाले से कुछ भी नहीं कह सकता हूँ, क्योंकि अभी आपने अपडेट सुना कि अफ़गानिस्तान के कुछ लोगों में कोरोना वायरस की बीमारी जो है वो पाई गई कुवैत इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर, जिसके चलते अफ़गानिस्तान को ही बैन कर दिया गया है, यानी कि अफ़गानिस्तान को ही बैन कर दिया गया है। ऐसे में अभी कोई सरकार जो है वो कोई भी रिस्क नहीं लेना चाहती है, तो इसीलिए जिन मुल्कों पर पाबंदी लगाई गई हैं इनमें अभी कोरोना वायरस के केस हैं, केस चल रहे हैं, इसीलिए इन मुल्कों पर कोई सरकार ने पाबंदी लगा रखी है। तो ऐसे में अभी फ़िलहाल कुवैत सरकार कब तक इन मुल्कों पर जो लगी पाबंदी है वो हटाएगी, अभी इस ये कह पाना पॉसिबल नहीं है, क्योंकि कोई सरकार खुद इन मुल्कों का लगातार जायज़ा ले रही है और जब कोई सरकार को लगेगा कि हाँ इन मुल्कों के लिए फ़्लाइटें जो हैं वो डायरेक्ट स्टार्ट की जानी चाहिए, तो फिर कोई सरकार जल्द ही उस हवाले से भी ऐलान कर देगी। लेकिन अभी अगर बात करें इंडिया का, तो इंडिया में हम सब दुआ करें कि इंडिया का जो कोरोना वायरस के हवाले से हालात हैं वो जल्द से जल्द बेहतर हो जाएं, जो केस इतने ज़्यादा आ रहे हैं वो कम से कम आए, कंट्रोल में आ जाए, ताकि कोई सरकार जो है वो इंडिया के लिए जल्द से जल्द जो फ़्लाइटें हैं वो स्टार्ट कर सके।